आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ palak dal की recipe, लेकिन ऑथेंटिक तरीके से। क्या आपने कभी इस तरीके से palak dal बनाकर खाई है? खाई है तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिए है मैंने आधी कटोरी तुअर दाल, आधी कटोरी चना दाल। आप चाहे तो दोनों में से एक ही दाल ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दोनों मिक्स करके ले रही हूँ। ये हेल्दी भी होगा और टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। सबसे पहले तो दाल को अच्छे से धो कर लेना है। उसके बाद इसे ना चार से पाँच घंटे के लिए भिगा कर रखना है। अगर आपको इंस्टेंट चाहिए तो आप गर्म पानी में सिर्फ आधे घंटे के लिए इसे भिगाने के लिए रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दाल भीग गई है और इसमें का मैंने एक्स्ट्रा जो भी पानी है इसे निकाल कर ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने चार घंटे के लिए दाल भिगाई है। तो देखिए दाल किस तरह से फूल गई है। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे लिए मैंने कुकर, कुकर में अब ये सारी दाल डाल कर लेंगे। दाल को भिगाने के बाद भी उसे एक बार वॉश ज़रूर कीजिए। तो आप यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच नमक, पाव चम्मच हल्दी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे पानी। तो हमेशा कुकर में पानी कितना डालें जिसकी वजह से इसका उबाल ना आए। तो देखिए यहाँ पे पानी डालने का तरीका है कि दाल डूबनी चाहिए और ऊपर आधा इंच पानी रहना चाहिए, इतना ही हमें यहाँ पे पानी डाल कर लेना होता है। तो अब यहाँ पे कुकर का ढक्कन लगाकर इसे तीन सीटी आने देंगे। तो देखिए तीन सीटी आ गई हैं। तो पहली सीटी हाई फ्लेम पे और बाकी की दो सीटी लो फ्लेम पे लेना है। तो अब यहाँ पे मैंने palak को साफ करके ले लिया है और इसे धोकर भी ले लिया है। तो ये दाल चार लोगों के लिए बनकर तैयार होगी। तो उस हिसाब से यहाँ पे मैंने एक बंच palak ली है। तो palak को मोटा मोटा कट करना है, पूरी तरह से बारीक नहीं कट करेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए दाल भी अच्छे से गल गई है। तो दाल भी इस तरह से मोटी मोटी होनी चाहिए, पूरी तरह से बारीक गला कर नहीं लेना है। आप गैस की फ्लेम लो पे करके कढ़ाई रख देंगे गैस के ऊपर और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म होता है उसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन। तो लहसुन को मैंने बारीक कट करके ले लिया है और साथ में डालेंगे एक चम्मच अदरक। तो यहाँ पे मैंने पाँच से छः लहसुन लिए है और आधा इंच के करीब अदरक का टुकड़ा लिया है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके लेना है। गैस की फ्लेम लो पे ही रख के पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें इन्हें भून कर लेना है। इस ऑथेंटिक तरीके से लहसुन और अदरक को डालेंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए यहाँ पे किस तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आया है, उसी तरह से इन्हें क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन कलर में लाना है, नहीं तो ये कच्चे रहेंगे, खाते वक्त ये दांतों में आएंगे तो कच्चापन रहेगा। तो यहाँ पे मैंने बड़े साइज की एक प्याज ली है और प्याज को पूरी तरह से बारीक कट करके लेना है। अब प्याज को भी हल्का सा गुलाबी कलर आने तक भून कर लेना है। तो गैस की फ्लेम हमें लो पे ही रख के ये प्रोसेस करनी है। तो देखिए अब यहाँ पे डालेंगे बड़े साइज का एक टमाटो, जिसे मैंने बारीक कट करके ले लिया है। टमाटो जल्दी से गल जाए इसीलिए इसे बारीक कट करके लेंगे। अगर अब टमाटो कच्चा है तो आप इस वक्त यहाँ पे हल्की सी एक पिंच उतनी नमक डालिए, जिससे टमाटो जल्दी से गल जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने ली है लाल मिर्च पाउडर, तो डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चम्मच गरम मसाला पाउडर लिया है। अब इन्हें भी मिक्स करके लेंगे।
ये प्याज, टमाटो और बाकी के सूखे मसाले इन्हें अच्छे से भुनने चाहिए। इनका साइड से तेल निकलना चाहिए, उतना हमें इन्हें भून कर लेना है। बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए, तभी दाल में अच्छा स्वाद आएगा। तो आप इस स्टेज पे देखिए साइड से तेल निकल गया है। अब यहाँ पे डालेंगे पालक। तो पालक को मैंने दरदरा सा मोटा मोटा कट करके ले लिया है। अगर बारीक कट करेंगे तो दाल के अंदर मिक्स हो जाएगा, तो palak dal खाने में और दिखने में दोनों में भी मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि गलने के बाद बारीक हो जाती है। उस हिसाब से ही हमें यहाँ पे हल्का सा मोटा कट करके लेना है। अब गैस की फ्लेम हाई पे करनी है जैसे हम इसमें पालक डालते हैं, और फटाफट से इसे मिक्स करके लेना है। ये पूरी तरह से सिकुड़ जाना चाहिए। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि भाजी सिकुड़ गई है, पालक ने अपना पानी रिलीज़ किया है। पालक बहुत जल्दी अपना पानी रिलीज़ कर देती है। तो आप यहाँ पे इस स्टेज पे डालेंगे जो हमने गला कर दाल ली है वो डालेंगे। तो हमें यहाँ पे पालक को अलग से गला कर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस दाल के अंदर ये अच्छे से गल जाएगी, बहुत जल्द गल जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो देखिए अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके लेना है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा कलर आया हुआ है। अगर आपको लगे कि दाल ज़्यादा मोटी है तो आप इस तरह से इसे प्रेस करके दाल को घोट ले सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे विस्क की मदद से या फिर जो दाल घोटनी होती है उससे भी इसे हल्का सा घुमा कर लेंगे तो दाल जो भी मोटी रह गई है वो गल जाएगी, अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो देखिए मैं इसे चम्मच की सहायता से ही मिक्स करके ले रही हूँ। तो हमने दाल गलाते वक्त ही नमक डाला था, एक्स्ट्रा पालक की भाजी के लिए कोई नमक नहीं डाला तो, तो यहाँ पे मैं पाव चम्मच नमक डाल रही हूँ। तो आप टेस्ट करके देखिए, अगर ज़रूरत होगी तो ही यहाँ पे नमक डालिए। आप इसे ऐसे ही दो से तीन मिनट के लिए गैस की फ्लेम लो पे रख के पकाएंगे, ताकि पालक का जो भी फ्लेवर है दाल के अंदर चला जाए, दाल का जो भी फ्लेवर है पालक के अंदर चला जाए। तो इसे आप ढक कर पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। ज़्यादा पकाएंगे तो दाल बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी माशाल्लाह। तो देखिए मैंने बीच में एक बार चम्मच चला कर ले लिया था, जिससे दाल और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए यहाँ पे daalpalak अच्छे से पक गए हैं। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे तड़का लगाएंगे। तड़का लगाना ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो लगा सकते हैं या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक छोटा पतीला, उसके अंदर डाल दिया है एक चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म होता है उसमें डाली हूँ आधा चम्मच लहसुन, आधा चम्मच राया और आधा चम्मच जीरा। अब इन्हें मिक्स करके लेंगे और इन सब चीज़ों का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें पका कर लेंगे। तो देखिए गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे दो सूखी मिर्च, क्योंकि ये अगर आप गरम गैस में डालेंगे तो ये काले पड़ सकते हैं। साथ ही यहाँ पे मैंने आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल कर लिया है। आप इसे तड़का लगा कर लेंगे। आप इसे खाते वक्त गर्मा गर्म तड़का लगा सकते हैं या फिर डायरेक्ट कढ़ाई में भी लगा सकते हैं। आप इसे रोटी, पराठा, नान, चपाती, जीरा राइस के साथ खा सकते हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है तो बहुत बहुत thank you, लेकिन आपने अभी तक बेल आइकॉन को क्लिक करके ऑल पे भी क्लिक नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे नए नए रेसिपीज़ का। अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि Cooking रिलेटेड इस चैनल से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही कमेंट। खाना बनाते रहिए और खाते रहिए।